तो फ्रेंड्स, इस केक का ऑर्डर जो था ना मुझे पहली बार आया था, तो मैंने सोचा चलो पहले Frosting बनाती हूँ। तो ये है क्रीम चीज़ जो सौ, जो कि 200 ग्राम का था और मुझे केक बनाना था दो पाउंड का। तो जब हम दो पाउंड का केक बनाते हैं तो उसमें आपको 100 ग्राम जो क्रीम चीज़ है वो जाता है उसका Frosting में। तो सबसे पहले मैं उसका Frosting रेडी कर रही हूँ। तो क्रीम चीज़ को अच्छे से विप्ड कर लेना है, बहुत ज़्यादा हाई स्पीड पे मत विप्ड कीजिएगा, नहीं तो वो कार्डल हो जाता है। तो जैसे ही वो थोड़ा सा थीन कंसिस्टेंसी में आएगा, लिक्विडी में थोड़ा सा हार्ड होता है, और जैसे ही उस एकदम सॉफ्ट आ जाएगा तो आप देखिए इस तरह से जब वो दिखने लगेगा तो अब हम यहाँ पे इसमें ऐड करेंगे एक बड़े चम्मच पाउडर शुगर, और उसके बाद आप इसमें एक चम्मच बटर भी यूज़ करें। ये एसेंस है, वनीला एसेंस हमने एक छोटा चम्मच लिया है, एक बड़ा चम्मच आपको इसमें बटर यूज़ करना है, जो कि मुझसे स्किप हो गया था, वीडियो उस समय शूट नहीं कर पाए, लेकिन बटर आपको डालना है। अब इसे अच्छे से फिर एक बार विप कर देना है। तो क्योंकि आ, पहला ऑर्डर था ना फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा मुझे डर लग रहा था कि कहीं यदि इसका टेस्ट जो है ना, यदि थोड़ा सा भी बैलेंस यदि बिगड़ेगा ना तो टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो कभी भी आप जब बनाए ना तो आ, इसमें रेशियो वन और फोर्थ का होता है, मीन्स कि वन कप में फोर्थ हिस्सा जो होता है, चौथा हिस्सा आपको क्रीम चीज़ का देना होता है। मतलब एक कप बड़ा वाला जो कप होता है ना, उसमें चौथाई भाग आप क्रीम चीज़ दे। आ, तो ये मैंने क्रीम चीज़ को रेडी कर लिया, उसे फ्रिज में रख दिया। अब मैं Whipped cream लूँगी, तो दो पाउंड का है तो दो कप लेती हूँ, लेकिन मैं दो कप से थोड़ा सा कम लूँगी कि इसमें, क्योंकि इसका डिज़ाइन जो होता है, कस्टमर ने मुझसे बोला था क्लासी डिज़ाइन दीजिएगा, बहुत ज़्यादा आर्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब भी हम जैसे कि ब्लैक फॉरेस्ट हुआ या फिर रेड वेलवेट हुआ, तो इन सभी केक को क्या है ना कि एक यूनिक डिज़ाइन इसकी होती है। तो हमें क्रीम को विप्ड कर लेना है और इस कंसिस्टेंसी में विप्ड करना है। ताकि अभी इसमें क्या है ना कि सॉफ्ट पीक नहीं आ रहे हैं, तो अब इस स्टेज में हमने जितना क्रीम चीज़ रेडी किया था ना उतना इसमें मिक्स कर देना है और फिर इसे एक बार विप्ड कर लेना है ताकि दोनों चीज़ें जो है ना मिक्स हो जाए। तो मुझे थोड़ा सा डर इसलिए लग रहा था ना कि जब मैं उसका कस्टमर ने बोला था कि एक जगह से मैंने मंगवाया था तो उसका जो Frosting था बहुत ही खट्टा था, तो मुझे बिल्कुल वैसा नहीं चाहिए। आप कोशिश करना, क्योंकि मैंने आपका और भी केक खाया है, तो ये केक आप ज़रूर मुझे वैसा ही रिज़ल्ट आना चाहिए जैसा मेरा पहले आता है। तो मैं तो और भी डरी हुई थी। पहला ऑर्डर था रेड वेलवेट का, पहले नहीं बनाया था इसलिए कॉन्फिडेंस थोड़ा सा कम था। फिर मैंने बेस रात को ही रेडी करके रख दिया था, सेम प्रोसेस था, आ, सो सोक किया उसे मैंने, और फिर हमारी जो Frosting हमने रेडी की थी। और सबसे पहले फ्रेंड्स मैं क्या करती हूँ कि जब भी मैं Frosting रेडी करती हूँ तो एक बार टेस्ट कर लेती हूँ कि उसका बैलेंस क्या है। तो मैंने Frosting तो टेस्ट कर लिया था, अच्छा था, बहुत ही अच्छा लग रहा था, टैंगी नहीं लग रहा था, लेकिन उसका एक अलग ही डिफरेंट टेस्ट था। सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए तीन लेयर देंगे हम। तीन लेयर देने के बाद उसी तरह से Frosting कर देंगे जैसे कि सभी केक को करते हैं। तो ज़्यादा मैं आपको प्रोसेस में नहीं दिखाऊंगी, बस अब फटाफट मैं इसे क्रम कोट करके मैंने क्या किया कि कुछ देर फ्रिज में रख दिया, क्योंकि इसका थोड़ा सा क्लासी डिज़ाइन होता है तो उसके लिए इसे थोड़ा हार्ड होना ज़रूरी होता है। तो जब तक हम इसे फ्रिज में नहीं रखेंगे तब तक ये सेट नहीं होता है। कोई भी केक आपको फ्रिज में रखना ही होता है। तो इस तरह से क्रीम पूरा लगा के मैंने इसे अच्छे से क्रम कोट भी नहीं, पूरा एक तरह से इसे अच्छे से फिनिश कर दिया था फ्रेंड्स। और फिनिश करने के बाद मैंने इसे रख दिया फ्रिज में। और उसके बीच में मैंने क्या किया, अपने Chocolate आर्ट रेडी कर लिए, जो कि मैं यहाँ पे नहीं शेयर कर पाऊँगी आपके साथ। तो इस तरह से फिनिशिंग तो आप जानते ही हो कि मैं कैसे करती हूँ। तो बस सेम प्रोसेस था स्क्रैपर से लेकर के, लेकिन पूरा आउटर भी जो किया था मैंने ना फ्रेंड्स, उसी Frosting से किया था। ये नहीं कि बस मैंने अंदर में क्रीम चीज़ की फिलिंग की थी। तो जो Frosting मैंने रेडी किया था दो पाउंड केक के लिए आप हमेशा दो कप ही लें Whipped क्रीम, लेकिन उसमें मैंने क्रीम चीज़ भी मिलाया था, इसलिए आपको दिखाया ना, मैंने चौथाई हिस्सा काट लिया था और वही चौथाई हिस्सा जो था वो Whipped क्रीम का था, सॉरी क्रीम चीज़ का था। तो इस तरह से केक को रेडी करके मैंने रखा फ्रीज़ में। अब मैंने थोड़ा सा क्रम्ब रेडी किया, तो ऊपर का बेस मैंने कट करके रखा हुआ था। जब केक को मैं बेस उसे आइसिंग करने लगी तब बस भी इसे हमें मिक्सी में अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताऊंगी दोस्तों कि यदि आपका कलर उतना डार्क नहीं है तो आप क्या करोगे, जब ब्लेंड कर रहे हो ना तो थोड़ा सा रेड कलर उसमें मिक्स कर दो, बहुत ही अच्छा कलर आता है। और इस तरह से मैंने उसके ऊपर, तो बहुत लोग इसे छन्नी से डालते हैं, लेकिन मैं छन्नी से नहीं डाल रही थी, हाथों से हर जगह मैंने इसे फैलाया। लेकिन साइड में फैलाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी, तो वहाँ पे मैंने हेल्प ली, जो स्क्रैपर होता है ना फ्रेंड्स, उसी से, लेकिन सॉफ्ट स्क्रैपर, हार्ड स्क्रैपर मत लीजिएगा। तो इस तरह से स्क्रैपर से मैं इसे फैलाती गई। आप सोच रहे होंगे कि मेरे इस केक का रिज़ल्ट क्या है, तो ज़रूर बताऊंगी आपको। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर दो, आ, क्योंकि टारगेट के नज़दीक हूँ, जल्दी कंप्लीट हो जाएगा तो मुझे भी अर्निंग होने लगेगी। मुझे भी इतने दिनों से मेहनत कर रही हूँ, मुझे भी अच्छा लगेगा कि चलो मेरे व्यूअर्स ने मुझे उतना साथ दिया। क्योंकि क्या है ना फ्रेंड्स कि हम मेहनत करते हैं, लेकिन आ, ये भी बात सही है कि जब हमें अर्निंग होने लगती है तो हमें ज़्यादा अच्छा लगता है मेहनत करना। तो इसलिए आप लोग मुझे थोड़ा सा अप्रिसिएट कीजिए, थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए और तुरंत मेरा कंप्लीट हो जाएगा। तो मेरा वर्क तो चलते ही रहेगा, मैं आपके साथ शेयर करते ही रहूँगी। अपना हंड्रेड परसेंट कोशिश करती हूँ फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करने का। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पूरा इसे कर लिया और ये Chocolate आर्ट्स मैंने घर में बनाए थे। यदि आपको ये आर्ट पसंद है तो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी और नहीं भी पसंद है तो मैं शेयर करूँगी। आ, और उसके बाद फ्रेंड्स मैंने थोड़े से एडिबल जो पर्ल होते हैं गोल्डन वाले, मैंने वहाँ डाला। जैसे कि मैंने बोला पहले भी फ्रेंड्स, यदि पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और मुझे आपके कमेंट का इंतजार। तो फ्रेंड्स फिर मुझे जो कमेंट आया मुझे बहुत ही अच्छा लगा। उन्होंने बोला कि आपका जो बैलेंसिंग था Frosting का बहुत ही टेस्टी था केक। तो बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो।